जय श्री राम दोस्तों, नमस्कार, आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Sudha dairy media में। दोस्तों आज हम इस टॉपिक पर विषय लेकर आए हैं कि गांव में रह के, बिहार से अगर आप हो और गांव में रहकर चाहते हो कम समय में कम मेहनत करके दो से तीन घंटा काम करके सुबह शाम और साइड बिजनेस के जैसा करके आप दस से पंद्रह हजार रुपया आसानी से कैसे कमा सकते हो, उसके लिए पूरा उपाय बताऊंगा, कितना पैसा खर्चा होगा, पूरा इस विषय पर बात करूंगा, क्या-क्या करना पड़ेगा आपको। तो सबसे पहले नंबर, गांव में आप रहते हो, अगर आपको dairy farm में इंटरेस्ट है तो सबसे पहला नंबर कि आप बिहार से हो तो सुधा का आपको पता ही होगा। तो बिहार में सुधा का सेंटर आप अगर चलाते हो, गांव में केवल एक छोटा सा सेंटर खोल के और किसानों का दूध नापी करते हो, तो उस दूध के नापी में आप कैसे पाँच से छह हजार रुपया सूखा प्रॉफिट बिना किसी नुकसान अथी के छह हजार तक रुपया कमा सकते हो, वो भी आसानी से। आपको कहीं जाने का जरूरत नहीं है, एक घंटा सुबह एक घंटा शाम को बैठ के कमा लेना है, वो भी आराम से, केवल लिख पढ़ के, कोई गधा मजदूरी नहीं करना है। ये एकदम प्रमाण के साथ बात करूंगा और इस पर पूरा चर्चा करूंगा। सबसे पहला नंबर दोस्तों, इस काम के लिए आपको ये पीछे जो देख, देख रहे हैं सेटअप मेरा, ये सब सेटअप जो है ये लगाना पड़ता है। ये सुधा डेयरी हमको दिया है, सुधा डेयरी ने ये सब हमको दिया था, दस से पंद्रह हजार रुपया कुछ सिक्योरिटी मनी के तौर पर रखा था। और एक सबसे पहले आपको सुधा का कोड लेना पड़ता है, सेंटर जिसको बोलते हैं, वो सेंटर का मतलब समिति होता है। समिति खोल के, अब बहुत लोग बोलेंगे कि नहीं बचत होता है, भाई हम भी बोलते हैं नहीं बचत होता है, लेकिन कमाना कैसे है वो चीज मैं कमा रहा हूँ तो आपको बता रहा हूँ। सबसे पहला नंबर मशीन रहेगा, आपको मशीन के हिसाब से ही दूध लेना है। सबसे पहला नंबर मशीन के हिसाब से दूध लेना है। कोड आपका मिल जाएगा, कोड लेने में आरा डेयरी से आप बिहार में कहीं से भी हो, आपका जो भी ब्रांच पड़ता है वहां जाके किसान भवन होता है, वहां बात करना अधिकारी से और बोलना है मेरे गांव में समिति खोलना है। लोग समिति खोल देते हैं। अब चालू हो गया ग्यारह मार्च से सब कुछ, ग्यारह अप्रैल से, ग्यारह मार्च से नहीं सॉरी, ग्यारह मार्च से सेंटर भी खुलना चालू हो गया है, सब कुछ सही हो गया है। पेमेंट थोड़ा लेट है, वो भी आने लगेगा। अब सब कुछ सुधार हो रहा है धीरे धीरे और एक महीना के अंदर पूरा सुधार हो जाएगा। तो सबसे पहला नंबर कोड ले लिए और गांव में नापी चालू कर दिए। सबसे दिक्कत क्या होता है, कब घाटा होता है, लोग क्या करते हैं कि फायदा कमाने के चक्कर में उसको ज्यादातर लगते हैं खरीदी करने दूध। दूध जैसे गांव में कैसा भी दूध आया, नो पेमेंट है, बत्तीस तैंतीस रुपये लोग ले लिए और पैसे के लालच में जैसे दुकान पे चालीस रुपया बेच देंगे, वो सोच के कि आठ रुपया फायदा होगा, इसके हिसाब से लेने लगते हैं। लेकिन रेगुलर सेल नहीं होता है, वही कारण पड़ जाता है कि जब सेल नहीं होता है तो आप डेयरी पर भेजते हो और डेयरी जो होता है फैट एस एन एफ के हिसाब से रेट देता है, तब घाटा जाने लगता है। सूखा कमाने के लिए उपाय क्या है, सबसे पहले नंबर आपको मशीन से दूध लेना है। जितना रेट आया, तीन जीरो फैट का रेट आया तो उतना ही लीजिए, जो रेट नहीं आया तो आपके गांव में अगर दूध बिक्री हो जाता है आसानी से, खाने वाला कोई है, दुकान वाला है, अगर पैंतीस चालीस रुपया भी ले रहा है तब तो किसी का दूध लीजिए नो पेमेंट का, नहीं तो नहीं लेना है।
आपको जो पेमेंट आता है जिसका वही दूध लेना है। किसी का सत्तर रुपया लीटर आएगा, किसी का पचास आएगा, किसी का बीस मान के चले बीस रुपये लीटर आया, बत्तीस रुपया नॉर्मल रेट है गाय का, बत्तीस रुपया ही आया। तो आपको उस दूध पे सुधा डेयरी कमीशन जो है पचहत्तर पैसा देगी एक लीटर पर। अगर आप गांव में डेयरी खोल लेते हैं और केवल सौ लीटर दूध अगर आप जुगाड़ गांव से अपने किसानों से इकट्ठा कर लेते हैं, आपके पास ना गाय बांधनी है ना भैंस बांधनी है ना कुछ, केवल गांव के किसान से इकट्ठा करना है। और गांव के किसान से अगर 100 लीटर दोनों टाइम मिलकर दूध इकट्ठा कर लिए, सुबह शाम 50-50 या मान लीजिए 200 लीटर, तो 100 लीटर का आपको प्रॉफिट बताता हूँ। 100 लीटर दूध पे आप जोड़िए तो 75 पैसा सूखा प्रॉफिट आपको सुधा डेयरी दे रहा है। वो क्या होता है, 75 पैसा जब मिलता है तो 75 रुपये आपका सूखा सूखा एक दिन का प्रॉफिट हो गया। अब दूसरा नंबर की बात करते हैं, वजन काटा देता है, उस पर वजन आप करते हैं। तो अब वजन करने जाते हैं तो दूध जब आप किसान से 100 किलो लेते हैं तो आप उस दूध को सुधा डेयरी में भेजते हैं तो वो 102 लीटर 102.5 लीटर तक हो जाता है। 102 से एक सौ ढाई सौ एक सौ ढाई लीटर हो जाता है। तो अढ़ाई लीटर नहीं दो लीटर दूध का आप कीमत जोड़िए, पैंतीस रुपया लीटर जोड़िए नॉर्मल रेट, तो पैंतीस रुपये लिए दूध का रेट तो सत्तर रुपये आपको वो भी प्रॉफिट हो गया है। सत्तर दूनी एक सौ चालीस रुपया सूखा प्रॉफिट सुधा डेयरी से आप लिए। दूसरा नंबर, जो भी किसान आपके पास आते हैं दूध लेके, कोई भी किसान लेकर आएगा उसमें से आप 90 से 100 ग्राम अपना सैंपल का दूध निकाल सकते हैं, वो सुधा डेयरी अलाउ किया हुआ है। वो 100 ग्राम दूध आपका होता है सैंपल, वो जो सचिव होते हैं अध्यक्ष होते हैं उनके लिए होता है, जिसका समिति रहता है उसको वही प्रॉफिट होता है। आप एक कुंटल दूध मान लीजिए आपके पास 25 किसान मिलकर रहा है या 20 ही किसान ला रहे हैं या 50 किसान मिलकर 100 लीटर ला रहा है, तो कितना हो गया आपके पास? अगर 50 है तो आपको सैंपल मिल जाएगा 5 लीटर। आ, अगर 20 किसान भी है तो आपको मान के चलिए कि लगभग तो 2 लीटर दूध मिल जाएगा। 2 लीटर का ये भी पैंतीस दूनी सत्तर रुपया। तो दोस्तों सात दून चौदह सत्तरी के इक्कीस, दो सौ दस रुपया आपको लगभग सूखा प्रॉफिट रोज का, मतलब छह हजार रुपया सूखा प्रॉफिट होता है। कब जो जो मैंने तरीका बताया उस हिसाब से लेंगे तब, ये नहीं कि आप कैसे भी दूध ले लिए और नो पेमेंट का लोग को पैंतीस देने लगे और आप सुधा में देने लगे तो बचेगा नहीं बचेगा। नो पेमेंट का जो मशीन में दूध बांधा हुआ है वही देना है, उससे ज्यादा अगर आ रहा है डाउन पेमेंट तो उसको लौटा दीजिए। ये कमाने का तरीका रहा। छह हजार रुपया सूखा सूखा सौ लीटर दूध से आपको दो सौ लीटर दूध होगा तो चा कैसे भी आपको बारह हजार नहीं तो दस हजार तो हो ही जाएगा। अगर मान के चलिए कि आपको अब और एक बात आती है, सौ लीटर दूध पर ये तो जो प्रॉफिट हो रहा हो रहा है, कहीं किसान आपके पास कम है ज्यादा दूध है, जैसे दो ही किसान मिलके आपको दो सौ लीटर दूध दे दिया तो आपका दो लीटर दूध नहीं बचेगा, उसमें से दो ही सौ ग्राम दूध मिलेगा, क्योंकि सौ लीटर भी लाएगा तो आपको सौ ही ग्राम लेना है। ये एक ये चीज आपको लेकर चलना है। एवरेज मान के चलिए कि आपको चार हजार मतलब चार हजार तो रुपया सूखा सूखा आपका प्रॉफिट है, कम से कम मतलब दूध ले रहे हैं सौ लीटर तो भी, किसान कम है तो भी, नहीं तो अगर किसान ज्यादा जितना है उतना ज्यादा प्रॉफिट है, दूध भले भी कितना भी। दो सौ लीटर है तो बारह हजार दस हजार रुपया सूखा प्रॉफिट है। अब रही बात ये तो सुधा का कोड लेने के बाद, सुधा का कोड लेने में खर्चा कितना होता है, तो वहां समिति जब खोलने जाएंगे तो आपको बीस हजार रुपया लगेगा, लगभग पंद्रह से बीस हजार रुपया सिक्योरिटी मनी लगेगा। उसके बाद आपको सब कुछ मिल जाएगा, दूध नापी करने लगेंगे तो ये सब मशीन लगाना आपको पड़ेगा। अब दोस्तों किसान जुटाने के लिए आपको मेहनत करना पड़ता है, आपको पूंजी भी लगाना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि सुधा का पेमेंट आया और आप दिए तो किसान रहेंगे, ऐसा नहीं होता। आपके घर से एक दो पूंजी लगाना पड़ता है, जैसे कि मैं भी चलाता हूँ तो इसमें हमने शुरुआत किया था, उस समय दो लाख रुपया डाला था तो आज तक चल रहा है। तो उस टाइप से आपको भी डालना पड़ेगा। जैसे कि आप इसमें किसानों को आप पाँच पाँच दिन पे, दस दस दिन पे टाइम से एक मतलब जो भी आपके गांव में समिति है उससे पहले आप पेमेंट देते हैं, टाइम टू टाइम। पहले का मतलब सबसे पहले टाइम टू टाइम। अगर पाँच दिन का पेमेंट आप सातवें दिन दे देते हैं, एक नियम बना लेते हैं तो, या दस दिन का पेमेंट बारहवें दिन दे देते हैं, तो कोई भी किसान आपके पास आएगा और एकदम ईमानदारी से आएगा। आपको दूसरा कुछ नहीं करना है, पेमेंट टाइम से खाली देना है। उसके लिए आपको जितना दूध ज्यादा होगा उतना ज्यादा आपको बैलेंस लगाना पड़ेगा एक पूंजी। बाकी दस बारह दिन पर ऐसा नहीं है कि दिक्कत नहीं आता है।
भी आता है सुधा पेमेंट।
कभी कभी जैसे आज के समय में दिक्कत आया था, इस टाइप का दिक्कत आए तो किसान भी समझता है, उसको भी लेट पेमेंट देना है। बाकी आपको अगर पैसा है तो आप घर से लगाइए और जब सुधा का आएगा तो आप ले लीजिएगा। सुधा में कभी पैसा मराता नहीं है, ये सबसे बड़ी बात है। अब दोस्तों बात करते हैं बीस हजार लगाने के बाद मशीन अगर नहीं है तो ऐसा मशीन अगर आप
अगर आप ऐसा मशीन का सेटअप लगाते हैं तो ये मशीन का सेटअप लगाने में पूरा लगभग आपको पचपन से साठ हजार रुपया खर्चा होगा, ये आपको लगाना पड़ेगा। अब दोस्तों बात करते हैं सुधा का अभी न्यू रेट चार्ट जो पहले से अभी चल रहा है, अभी का फिलहाल का मतलब 2023 के बाद मतलब कोई चार्ट आया नहीं है, दूसरा रेट बढ़ा नहीं है, तो ये नॉर्मल रेट है सुधा का। देखिए ये धूप के कारण कैमरा में सही नहीं आ रहा है। बत्तीस रुपया तीन जीरो फैट आठ एस एन एफ का ये नॉर्मल रेट है। और हाईएस्ट रेट आप देख सकते हैं, यहाँ देखिए ये हाईएस्ट रेट छिहत्तर रुपया है। ये नंबर पर आप अगर इस एरिया से है, ये देखिए भोजपुर का और रोहतास का और बक्सर का, कैमूर का, अगर इस जिला चारों जिला में से आप कहीं का है तो आप डायरेक्ट कॉल करके बात कर सकते हैं। मेन अधिकारी का नंबर है, यहाँ बात करके आप अपना आ, बात कर सकते हैं कि कोड हम कैसे ले या कुछ भी जो पूछना है, इस नंबर पे आप कांटेक्ट करके ले सकते हैं। अब दोस्तों इतना कुछ करने के बाद आप ये सुधा का सूखा कोड हो गया, इसमें मेहनत आपको कुछ नहीं करना है, इसमें केवल ज्यादा से ज्यादा आपको एक से दो घंटा ही काम करना है, एक से दो घंटा सुबह शाम मेहनत करना है और आपको इतना प्रॉफिट जो बताया ये सब मिलेगा। अब सुधा का घी, सुधा का मिनरल, सुधा का आ, सुधा दाना, जो भी चीज लेते हैं ये सब अलग से प्रॉफिट होता है, इस पर भी मार्जिन मिलता है, आप जितना लाएंगे उसके हिसाब से। ये सब कमाने का तरीका है, कोड लेके आप कमा सकते हैं। लोग बोलते हैं कोड से नहीं कमा सकते हैं, कोड से कमा सकते हैं, लेकिन थोड़ा अपना पूंजी लगाना पड़ता है। अब जब कोड खोलेंगे तो आपको एक दो गाय रखनी पड़ेगी, एक दो गाय जब रख लेंगे तो आप और अच्छा प्रॉफिट कमाएंगे। डेयरी नहीं खोलना है दोस्तों, सबसे पहला नंबर। दोस्तों मैंने बोला आपको डेयरी नहीं खोलना है, फार्म नहीं खोलना है, आपको सिर्फ देसी तरीके से एक या दो गाय रखनी है, दो गाय रख के काम करना है। अगर आप एक से दो गाय अच्छी रखते हैं, पचास से साठ हजार की गाय रखते हैं, तो आप अच्छा मार्जिन पैसा ले सकते हैं, कमा सकते हैं, लॉस नहीं जाएगा। बाकी अगर आप सोचेंगे कि ज्यादा गाय रख के ज्यादा कमाऊंगा तो उस चक्कर में ही लोग बर्बाद होते हैं।
बाकी आपको अगर कमाना है तो ज़्यादा से ज़्यादा दो गाय रखिए और सुधा का एक सेंटर ले लीजिए, अगर आप बिहार से है तब। सुधा का सेंटर ले लेंगे और दो गाय रखेंगे तो आप आराम से दस हज़ार रुपया सूखा सूखा प्रॉफिट हर महीना कर सकते हैं। गाय जब तक दूध देगी, दूध जब नहीं देगी उस समय आपको सुधा का सेंटर है तो चार पाँच हज़ार रुपया आसानी से बचेगा ही। ये चीज़ आपको करने के लिए कोई लंबा चौड़ा भी पूंजी नहीं लगाना है, दो से तीन लाख रुपया अगर आप लगा देते हैं तो खूब बढ़िया से दस बारह हज़ार रुपया महीना कमा सकते हैं। अगर तीन लाख रुपया दोस्तों अगर कहीं बैंक में आप रखने जाते हैं तो उसका इंटरेस्ट आपको इतना ज़्यादा नहीं मिलेगा। बैंक में अगर आप रखते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट कितना मिलेगा, साल का पंद्रह से बीस हज़ार रुपया इंटरेस्ट मिलेगा तीन लाख का। आप डेयरी खोल देते हैं तो महीने का दस हज़ार आराम से कमा सकते हैं। तीन लाख रुपया लगा के दस बारह हज़ार रुपया महीने का आराम से कमा सकते हैं। बाहर जो रहते हैं लड़के, कोई भी बाहर में जो रहता है पंद्रह सोलह हज़ार की नौकरी करता है, उसके लिए तो आसानी है गांव में रह के दस बारह हज़ार कमा सके और आसानी से अपने घर में रह के अच्छे से मतलब एकदम परिवार के साथ रह लेगा। बाकी लंबा चौड़ा जो सोचता है वही बर्बाद होता है। छोटा मोटा जो सोच के दो तीन गाय का दस बारह हजार कमाने का सोचेगा वो कभी बर्बाद नहीं होगा, उसको कभी भी बर्बादी की ओर नहीं जाना है। जैसे दोस्तों हमने फार्म खोला था जिस समय, उस समय हमारे पास पांच गाय रहती थी, ज्यादा से ज्यादा हाईएस्ट गाय पांच रहती थी। उस समय हम आसानी से बीस पच्चीस हजार का लोन भर लेते थे। आज के डेट में हमारे पास लगभग टोटल जानवर पचास है, फिर भी हम पचास हजार रुपया हर महीना नहीं बचा पाते। ऊपर से पचास साठ हजार रुपया घर से लगने लगता है, क्योंकि बहुत सारी बच्चियां हो जाती है, बहुत सारे बछड़े हो जाते हैं, बहुत सारी गाय दूध नहीं देती है, उस टाइप का जब हो जाता है तो आपको समस्या आने लगता है। तो ये सब चीजें जो है पूंजी वाले के लिए है, बिना पूंजी वाले के लिए नहीं है। बिना पूंजी वाले जो है दो तीन लाख रुपया लगा के जो मैंने तरीका बताया बिहार से है तब ऐसा करके कमा सकते हैं दस बारह हजार। बाकी आपकी मर्जी है, इसमें ऐसा नहीं है कि केवल कमा ही सकते हैं, किस्मत खराब है तो नहीं भी कमा सकते हैं, लेकिन जो भी चीज होता है किस्मत को देख के नहीं बिजनेस होता है। बिजनेस अपने जज्बा से होता है और अपने दिल से होता है, लगाव से होता है, बिजनेस करने का शौक होता है उससे होता है। चलिए वीडियो बहुत लंबा हो गया और जानकारी अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो किसानों तक शेयर कर दीजिएगा। जय श्री राम, जय श्री राम।